यूपी बिहार की बहुत ही फेंस सी रेसिपी, चावल के फरे, जिनको चावल के भकोसे भी बोलते हैं, आप सभी की फेवरिट होती है और आप सभी के घ़र में बनती है, तो रेसिपी बिलकुल सेम है, उसको मैं बना दी थोड़े से हेल्ली ट्विस्ट के साथ, जिसको बनान स्वाइक न हर इमेच अब इन सन् regulation को मैं एक चमच तेल में सौते करूंगी आप में बिन भूने भी चन्ने की डार के साथ από कुछा।S सौटे जार लूँगी है। इस तो स्वार कि заг जाए फिर मैं उसको छन्न की डाल के साथ गृहना करी कि दो तो वरना जो stuffing हम बना रहे हैं वो बहुत ज़्यादा गीला सा हो जाएगा तो अच्छे से नहीं बन पाएंगे फरे हमारे इसके साथ ही जो हमने सौतिक किया धनिया और पालक को इसको भी मैं डाल दूंगी अब इसको दर दरा हमें ग्राइंड करना है इसमें थोड़ा से सूखे म मसालों में हलदी पाउडर तोड़ा सा जीरा पाउडर इसके साथ ही रिंग और नमक डाल करके इसको ग्राइंड कर लेंगे तरतरह सा एक कप पानी मैंने बॉयल कि उसमें नमक डाल करके एक कप चावल का अटा डाल देंगे चावल के आँटे को अच्छे से मिक्स करिएका इसमें बहुत जली लंप्स पढ़ने लगते हैं तो इस तरीके से मिक्स कर लीजे अच्छे से और एक मिनिट पकाने के बाद ही गयास का फ्लेम आफ कर देना आपको जादा नहीं को करना है इसको आफ करके फ्लेम को इसको इसके कवर कर दीजे व्यूंकि चावल का अच्छे से फूल जाता है जब स्कॉप कवर कर देंगे और जब हलका ठंडा हो जाए इस तरीके से प्लेट में निकाल के हाथ से मसल लीजे यह चावल का हमारा डो बिलकुर बन करके तयार हो देखिए बहुत अच्छे से यह तरीके से बाइंड होने लगता है तो बहुत ही इसली बन ज कोई भी मोल्ड या कटोरी आप ले सकते हैं इस तरीके से एक शेप में सारे पूरियां बना करके त्यार कर लीजे इससे एक जैसे फरे बन करके त्यार होंगे अगर आप एक शेप में बनाना चाहते है ना तो इस तरीके से आप मोल्ड की हेल्प लीजे स्टफिंग को फिल क यह सारे फरें इसी तरीके से बना करके रेडी कर लीजे मैंने स्टीमर को गरम होने के लिए ताग के ז llevarCl hole जाये और यह स़ड़ा सा ओल यह व्युस्टेISH करके साले फरें लिए इसके लिए और कवर करके 20 मिनट के इसको में स्टीम करना है कोई भारी चीज उपर से रख दीजेगा ताकि अच्छे से स्टीम हो जाए और 20 मिनट बाद जब ये थोड़े थंडे हो जाएं तभी आप इनको प्लेट में निकालेगा जब ये थंडे हो गए तो इस तरीके से आप कट कर सकते हैं बहुत ही आरायम से कटहसे जाएंगे ध्यान रखिएगा जब ये थंडा हो जाए तभी आप इसको कटकरिएगा और ये हमारे मश्चेदार से फरे बंकरते तियार हो गए पालक और चैने की डालवाली बहुत ही healthy, बहुत ही tasty आप इसको cut करिए, यह देखिए कितने अराम से cut हो रहा है आप इसको इसी तरीके से steamed for a direct ऐसे भी खा सकते हैं चटनी के साथ मैं इसको थोड़ा सा fry करूंगी जिसी और ज़्यादा tasty और मज़ेदार लगता है यह healthy सा snacks आप evening snacks में morning breakfast में बना सकते हैं या कोई छोटा party get together वगर आप कर रहो हो तो भी आप बना सकते हैं जिसको भी खिलाएंगे सभी आपकी तारीफ बरेगा, काफी healthy है क्योंकि यह तो fry करने के लिए मैंने थोड़े तेल में सरसों, उसके साथी जीरा, सफेद तिल और हिंग डाल करके, मैंने सारे cutaway फरो को इसमें डाल दिया अब मैं इसको थोड़ा crisp होने तक fry कर लूँगी और fry करने के बाद यकीन मानिए फरो इतने tasty लगते हैं कि आप सारे खुदी खा जाएंगे, बहुत ही tasty सिर्फ इसके साथ एक healthy और tasty चटनी भी बनाईएगा जरूर तो मैंने या पे इसको धनिये और हरी मेर्च की चटनी के साथ सर्फ किया था बहुत ही tasty लग रहा था तो आज की रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक करना शेयर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना